मोधी कैबनेट की बैठक में लिया गया फैसला रहडी पट्री वालों को मिलेगा दस जार का कर्ज जिलादकारी की अध्यक्षता में प्रवासी स्रमिकों को रासन की तेवं एक हजार रुपए उपलद कराने हैं तुर बैठक हुई संपन जिलादकारी सुखलाल भारती की अध्यक्षता में आज कोवीड-19 को दिरिश्टिगत के लागडाउन के कारण इस पर निस्थिती से निपटने हैं तुर प्रवासी में स्रमिकों को रासन की तेवं एक हजार रुपए की सहायता उपलद कराने की संबन में कलेक्रिट चेंबर में बैठा कारिजन किया गया जिलादकारी सुखलाल भारती ने बताया कि उप्त सहायता पाने है तु वही वेक्ति पात्र होंगे जो उसी गाउं के स्थाई निवासी हो बाहर के आयने की प्रस्चात हों कॉरिंटाइन में रहे हो से किस दिनांग को तथा किस साधन से वापसाये विवरन को ग्राम निगरानी समी तथा चेतरी लेकपाल द्वारा प्रमानिक किया जाएगा इसी प्रकार सहरी चेतर में भी वही वेक्ति पात्र होंगे जिन्हें मुहला निगरानी समी तथा अस्थानी निकार्ष द्वारा नामित अद्कारी द्यारा प्रमानिक किया गया हूँ उन्होंने आगे बताया कि ग्रामेडवास सहरी छेत्रों में ऐसे वेक्टी जिनके पास अपने परिवार के भरन को सरती सुविधा नहीं है उनको एक हजार वेक्टी माहां उप्लब्द कराने हैं समस्त और जिरातकारी न पुनाहस पेस्ट क्या जाता है कि रासन किट वित्रण हे तुपात्र सभी परिवार वेक्टियों के मोबाइल नंबर अनिवार रोच से लेपसाइट या प्रवासी राहत नित्र एप पर फीट कराए जाए सासरा करा सत्यापित के वेक्टियों के सापेक्ष्ये ही भुक्तान अनुमान Frei होगा जिरादकारी ने ल्डीएंप Go againPL के वैंक खाते लेह प्रवासी सुंकों को कि समस्था असुधा नहीं होनी चाहिए बैठक में अपर जरात्कारी बित्यों राजीस केसो कुमार उप जरात्कारी सदर अबूलहकलाम उप जरात्कारी अलि गंजी जलेसर जिलापूर्थी प्रद्धान ने तर्थकाल सफाई करने के दिये निर्देश ग्राम प्रद्धानों को निर्देश दिये कि निगरानी समित की समय समय पर बैठा कर लोगों को क्या जाए जागूर। अगर खबर अच्छी लगी हो तो खबर को लाइक करें तथा चैनल को सस्क्राइब कर बेल आइकन जरूर दबाएं और सेर करना न भूलें।